अस्सलाओं अलेकुम आज का मारा टापिक अफ डिसकेशन है बियॉलिजिकल इंपोर्टेंस आफ वाटर यानि लाइफ के मेंटिनेंस के लिए वाटर की एहमियत क्या है और क्यों है इस लेक्चर में हम वाटर की कुछ युनिक प्रापर्टीज पढ़ेंगे जो वाटर को होता है इस बाडर इसे लाजह भ SCOTT कितना इंपोर्टेंट है अब हम देखते हैं वाटर की नेचर को कि वाटर की स्ट्रक्चर खेंगे जो ड्रकों को युट toujours होटेंगे जो वो unevenly distribute होते हैं, तो polar molecule बनता है, so water is a polar molecule, in water one pole is slightly positive and the other is slightly negative, water के अंदर दो pole होते हैं, एक slightly negative होता है, और एक pole slightly positive होता है, water के अगर हम molecule के बाद करें, तो water का molecule hydrogen और oxygen के element से मिलकर बना होता है, oxygen element is an electron negative element, electron negativity बोलते हैं, electron attracting capability को, property को, यानि oxygen एक electro negative element है, so egg element उतना ज्यादा एक्टरो नेगड़िव होगा है, जितनी ज्यादा उसमें electron को अपनी तरफ खेंचने की सलाइद होगी, so in this case, hydrogen is electropositive or less electron negative, और oxygen ज्यादा एक्टरो नेगड़िव है, तो oxygen क्या करता है, electron को अपनी तरफ खेंच लेता है, hydrogen के electron को भी अप अपनी दरब खेंच लेता है completely accept नहीं करता बलके खेंचता है जिसकी वज़े से क्या होता है oxygen पर slight negative चार जाता है और hydrogen का case देखें तो hydrogen से electron दूर जा रहा है जिसकी वज़े से hydrogen पर slight positive चार जाता है अब इसकी वज़े से water में दो पॉल बनते है negative और positive पॉल और जिसकी वज़े स slightly positive है तो इन दोनों के दिरम्यान force of attraction create हुई यह dotted line से आपको show हो रही होगी इसी force of attraction को hydrogen burning कहा जाता है जो आपने काफी सुनों होगा कि water मालीगूल में hydrogen burning होती है so here you can see oxygen is a slight negative and hydrogen is a slight positive event और इन दोनों के दिरम्यान force of attraction create हुई इसको hydrogen bond कहा जाता है और यह एक जो water का मालीगूल है तकरीबन चार दीगर water के मालीगूल के साथ hydrogen burning बनाता है अब इस bonding की basis पे water के अंदर कुछ unique properties generate होती है उन्हें देखते है first property is solvent property solvent solvent बोलते हैं solvent एक ऐसा substance होता है जो solutes को अपने अंदर dissolve करता है so water is a universal solvent यह हम सुनते आए हैं हम जहां पर देखते हैं कि water is an excellent solvent for polar molecules पॉलर मालीगूल के लिए water जो है वो excellent solvent है जहां पर हम एक पॉलर मालीगूल को देखते हैं जो कि NACL है जिसमे ऑनिक bond होता है जब हम इसे water में डालेंगे dissolve करने ही कोशिश करेंगे तो क्या होगा जो NACL का जो negative end है उसकी तरफ water molecules के positive terminal इसे वाले molecules atoms आकर attach हो जाएंगे यहां पर आप देख पा रहे है hydrogen जो slightly positive end है यह negative के साथ जाकर attach होगा और इसे अपनी तरफ खेंचना शुरू करेगा इसी तरह जो water molecules का negative end है जो के oxygen है वो positive end के साथ NACL के positive end के साथ जाकर attach होंगे और इसे अपनी तरफ खेंचेंगे जिसकी वज़े से NACL के दिरम्यान का जो bond है वो break हो जाएगा और NACL water में dissolve हो जाएगा इस dissolution का फाइदा क्या होता है कि अब यह जो dissolve solutes हैं यह बहुत ज्यादा active हो चुके हैं chemically reactive हो चुके हैं क्योंकि यह solutes आप easily move कर सकते हैं water के अंदर so यही concept है कि it helps in chemical reaction of the cell बहुत सारे cell के अ हो रहे होते हैं वह aqueous environment में होते हैं यानि उन में जो solutes हैं वह equally जो है move कर रहे होते हैं और बहुत ज्यादा reactive होते हैं so this is the benefit of solvent protein in body of living organism यहां पर एक और में आपको बता बात बता दूँ के water के water का जो molecules हैं वो non-polar molecules को अपने अंदर dissolve नहीं करते हैं जैसे के हमारी body के cells के अंदर बहुत सारे organelles हैं cell wall होगी और बहुत सारी ऐसे organelles और structure जो के non-polar हैं उनको water dissolve नहीं करता है जिसका फाइदा क्या होता है कि उन structures की integrity cell के अंदर body के अंदर maintain रहती है अब हम next property study करते हैं high heat capacity heat capacity बोलते है energy heat required to raise a temperature of any liquid यानि किसी liquid के temperature raise करने के लिए जितनी energy चाहिए जितनी heat चाहिए उसको heat capacity कहा जाते है और water की जो heat capacity काफी high है as compared to other liquids इसका benefit क्या होता है it helps in homeostasis हमारी body के अंदर बहुत सरे chemicals reactions हो रहे होते हैं और energy generate हो रही होती है तो water क्या करता है उस energy को accept करता है लेकन इतनी जल्दी उस energy को accept करने के बाद भी warm नहीं warm नहीं होता क्यूंकि water की heat capacity काफी high है जिसकी वज़े से हमारी body का जो thermoregulation है heat की temperature है वो एक narrow range में रहता है homeostasis रहती है next property study करते हैं high heat of vaporization heat required to vaporize a liquid किसी liquid को vapor बनाने में जो energy चाहिए उसको heat of vaporization कहते है और water की heat of vaporization भी काफी high है यानि water को vapor बनाने में काफी high energy चाहिए vapor water कब बनेगा जब उसकी hydrogen bonding break होगी और hydrogen burning काफी strong burning है उसको break करने के लिए काफी energy चाहिए इसलिए हम कहते हैं कि water की heat of vaporization है काफी high है इसका फाइदा क्या होता है it helps in cooling for example sweating यह हमारी body को cool करने में बहुत ज्यादा helpful होता है इसे के पसीना आता है तो जो water के माली गुल्स है हमारी body के ऊपर जो पौर से निकलते हैं और फिर air जो है उनसे heat लेती है और उन्हें वैपर्स बनाती रहती है और पीछे जो है हमारी body cool down होती रहती है इन concepts को हम separately कभी detail से भी देखेंगे यहां पर मेरी कोशिच यह है कि 10 मिनट की lecture में यह सारी properties आपको समझा दूँ next property है density and freezing property density वहते हैं mass per unit area यानि कोई माली को लापस में कितनी compactly arranged है so density of water decrease blow 4 degree centigrade due to which ice flots on water water की density 4 degree centigrade से जब नीचे जाता है temperature water का तो इसकी density कम होनी शुरूआ जाती है यही वज़ा है कि ice जो है solid farm of water वो समंदर में तैरती है उपर float करती है इसका reason देखते हैं जब water के माली क्यूल liquid farm में होते हैं तो यह माली क्यूल के दिरम्यान की जो hydrogen burning है यह constantly broken होती रहती है और नए bonds बनते रहते हैं जिसकी वज़ा से यह जो दिरम्यान में spaces होती है यह fill होती रहती है यहां पर भी water के माली क्यूल को space मिली वहां से bond टूटा और उस space को fill कर दिया इसकी वज़ा से जब liquid state में water होता है तो उसकी density high होती है अब हम बात करते हैं कि जब water 4 degree centigrade से नीचे जाता है तो उसकी density low होना चुरू होती है क्यों होती है कि water के जो माली क्यूल है इनके movement slow होना शुरू हो जाती है और जैसे ही ice बनती है movement बंग हो जाती है क्योंकि solids के दिम्यान माली क्यूल मूब नहीं करते है जिसकी वज़े से यह जो empty spaces है as it is रह जाती है और empty spaces होने के वज़े से water की density low हो जाती है और water float करना शुरू हो जाता है यानि ice float करती है water की surface पे इसका benefit आपको पता ही होगा इस property protects the aquatic ecosystem यानि समूंदर में जो ice की जो है वो surface बन जाती है और वो एक insulating layer बन जाती है नीचे का जो water है वो as it is रहता है और aquatic जो life है यानि मचलियां होगी जितनी भी aquatic organism है वो अपनी life को maintain कर पाते हैं next और last property study करते है high surface tension and cohesion cohesion बोलते है is the force whereby individual molecules sticks together एक ऐसी force होती है cohesion जिसके जरिए individual molecules आपस में जोड़े रहते हैं तो water के molecules के दर्मान cohesive force कौन सी है hydrogen burning exactly hydrogen burning क्योंके strong burn नहीं है इसलिए हम कहते हैं water की cohesive force काफी ज्यादा है surface tension की बात करें तो at the surface of liquid this cohesive force is called surface tension liquid के surface पे जो cohesive force है उसको surface tension कहते हैं suppose this is a glass तो इसको अगर आप full कर दें water से तो इस तरीके से water rise होगा हलाएंके water को एक straight area तक जाने से जहां से flow कर जाना चाहिए था लेकन water rise होता है यह आप experiment कर भी लीजिएगा यह किस वज़ा से होता है कि water की surface tension होती है यानि surface के molecules नीचे वाले molecules इनको अपस में खेंचते हैं जिसकी वज़े से water नीचे नहीं गरता सो हम कह सकते हैं कि how difficult it is to break a surface is known as surface tension यानि surface of any liquid को तोड़ने के लिए कितनी ज्यादा आपके पास force आपको force चाहिए सो water की surface tension काफी हाई होती है इसका benefit क्या होता है कि बहुत सरे ऐसे organisms हैं जो water की surface की उपर float करते हैं यानि water की surface काफी strong होती है break नहीं होती जिसकी वज़े से वह molecules float कर पाते हैं जैसे कि spider आपने काफी ऐसे organisms देखे होंगे काफी सारे जो water की surface की उपर चलते रहते हैं और sink नहीं करते water की surface को break भी नहीं करते क्या करते हैं it helps in translocation of water and plants plant के अंदर translocation of water होती रहती है root से water plants leaves तक जाता है तो इस translocation में cohesive force का बड़ा हिस्सा है बड़ा हाथ है क्योंकि cohesive force water के molecules को आपस में जोड़े रखती है इसलिए water का molecules constantly move कर रहा होता है यानि break apart नहीं होता जोड़ा हुआ flow करता है so this is the basic concept of cohesion हमारा जी lecture यहीं पर था hopefully आपको मेरा जी lecture समझ में आया होगा हमारे चैनल को subscribe करना मत भूलें शुक्रिया अल्लाव